बिजली विभाग ने चलाया चेकिंग अभियान, चौदह लोगों के यहाँ बिजली का चोरी से उपभोग होता मिला, सभी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज। वहीं जनपद रामपुर में हर माह करोड़ों रुपए की बिजली चोरी हो रही है। बिजली विभाग कार्यवाही करते करते परेशान है, लेकिन करामती लोग रोजाना ही बिजली चोरी करने के अजब गजब तरीके निकाल रहे हैं। इस बार चोरों ने भूमिगत केबल में ही कट लगाकर बिजली चोरी कर दी है। पहाड़ी गेट बिजली घर क्षेत्र में 100 केवीए के ट्रांसफार्मर पर 22 कनेक्शन है, जिसमें से 14 लोगों के यहाँ बिजली का चोरी से उपभोग होता मिला। सभी के खिलाफ विद्युत अधिनियम के तहत रिपोर्ट दर्ज कराई गई है। शहर के पहाड़ी गेट बिजली घर क्षेत्र की बात की जाए तो मोहल्ला मस्जिद झब्बूखा में 100 केवीए का ट्रांसफार्मर लगा है, जिस पर 22 लोगों के कनेक्शन है। इन लोगों का स्वीकृत भार भी इतना नहीं है कि ट्रांसफार्मर ओवरलोड हो जाए, लेकिन इसके बाद भी ओवरलोडिंग हो रही है। यहाँ कई बार ट्रांसफार्मर खराब हो चुका है। ओवर अभियंता लोकेश कुमार टीम के साथ मौके पर चेकिंग करने के लिए पहुँच गए, लेकिन कुछ नहीं मिला। ओवरलोडिंग बरकरार थी तो सड़क की खुदाई की गई, जिसे देखकर अफसर भी हैरान रह गए। चौदह मकान ऐसे मिले जहाँ अंडरग्राउंड बिजली लाइन में ही कट लगाकर चोरी किया जा रहा था। एक अतिरिक्त केबल अपने घर को ले गए थे। इस तरह यहाँ बड़े पैमाने पर बिजली चोरी पकड़ी गई। विभाग की ओर से सभी के खिलाफ विद्युत अधिनियम के तहत रिपोर्ट दर्ज करा दी गई है। अधिशासी अभियंता विद्युत वितरण खंड प्रथम भीष्म कुमार ने बताया कि इस क्षेत्र के उपभोक्ताओं ने बिजली चोरी करने के लिए अजब तरीका निकाला है। बताया कि सभी के खिलाफ विद्युत अधिनियम के तहत रिपोर्ट दर्ज करा दी गई है। जिलाधिकारी ने कहा, हर गाँव की बनेगी डिजिटल डायरी। वहीं जनपद रामपुर में भी शहरों की तरह गांवों का भी मास्टर प्लान बनेगा और प्रत्येक गाँव की डिजिटल डायरी होगी। इसमें गाँव का पूरा लेखा जोखा होगा। एक क्लिक करते ही गाँव की पूरी डिटेल सामने आ जाएगी। गाँव में कितना विकास हुआ है और किन समस्याओं के समाधान की ज़रूरत है। अभी तक इसका लेखा जोखा सिर्फ फाइलों में रहता है। अधिकारी गाँव में मुआयना करने के लिए पहुँचते तो हैं, उन्हें ग्राम पंचायत अधिकारियों और ग्राम प्रधानों से ही जानकारी लेनी पड़ती है, लेकिन डिजिटल डायरी बनने पर सब कुछ उनके सामने होगा। इसके लिए अधिकारियों ने कार्य योजना भी तैयार कर ली है। दो अक्टूबर से जिले भर में गाँवों का सर्वे होगा, जो इकतीस जनवरी तक चलेगा। जिलाधिकारी अनंजनी कुमार सिंह का कहना है कि शहर की तरह प्रत्येक गाँव का मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा। उस गाँव में अब तक कितने विकास कार्य हुए हैं और किन समस्याओं से गाँव जूझ रहा है, गाँव में रोजगार के साधन क्या हैं, गाँव के लोगों का पेशा क्या है, कितने लोग बेरोजगार हैं और किन किन समस्याओं के समाधान की ज़रूरत है। वहीं उन्होंने कहा कि गाँव में कितने गरीब हैं, कितने राशन कार्ड हैं, कितने पेंशन धारक हैं, कितने दिव्यांग हैं और कितने सरकारी नौकर हैं, ये सारा लेखा जोखा डिजिटल डायरी में तैयार रहेगा। उत्तर प्रदेश रानी लक्ष्मीबाई सम्मान कोष के अंतर्गत जनपद की 25 पीड़िताओं को आर्थिक सहायता मुहैया कराई जाएगी। वहीं जनपद रामपुर में जिलाधिकारी अनंजय कुमार सिंह की अध्यक्षता में जनपद स्तर पर गठित कमेटी द्वारा दहेज, एसिड अटैक एवं शारीरिक शोषण आदि से जुड़े मामलों पर कलेक्ट्रेट सभागार में आयोजित बैठक में शासन द्वारा निर्धारित मानकों के अनुसार विस्तारपूर्वक समीक्षा की गई।
वहीं जिला प्रबोधन अधिकारी राजेश कुमार ने कार्यालय को प्राप्त विभिन्न मामलों के संबंध में जिला अधिकारी एवं कमेटी के अन्य अधिकारियों को अवगत कराया तथा कमेटी द्वारा 25 पीड़िताओं को आर्थिक मदद मुहैया कराने का निर्णय लिया गया। वहीं जिला प्रबोधन अधिकारी ने बताया कि सरकार की इस योजना के अंतर्गत जनपद स्तर पर गठित कमेटी द्वारा विभिन्न मामलों पर विचार करके संस्तुति के उपरांत शासन को मानकों के अनुसार अग्रेतर कार्यवाही हेतु प्रेषित किया जाता है। इस योजना में अलग अलग कैटेगरी में तीन लाख से लेकर दस लाख रुपए तक की आर्थिक सहायता प्रदान करने का प्रावधान है। चोरी की चार बाइकों के साथ चार आरोपी गिरफ्तार। वहीं जनपद रामपुर की गंज कोतवाली पुलिस ने चोरी की चार बाइकों के साथ चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। सभी को अदालत में पेश किया गया, जहां से उन्हें जेल भेज दिया गया है। पुलिस अधीक्षक शगुन गौतम के निर्देश पर जनपद में अपराध व अपराधियों के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है। वहीं गंज थाना पुलिस द्वारा सूचना के आधार पर वाहन चेकिंग के दौरान चोरी की चार बाइकों को पकड़ने में सफलता मिली। बिना नंबर लिखी नंबर प्लेट के साथ चार आरोपियों को सेजनी नानकार रोड हामिद लॉन के पास से गिरफ्तार किया गया। जिलाधिकारी की अध्यक्षता में जिला स्तरीय खाद्य सुरक्षा सलाहकार समिति की बैठक कलेक्ट्रेट सभागार में संपन्न हुई। वहीं जनपद रामपुर में बैठक में जिलाधिकारी अंजनी कुमार सिंह ने खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन कार्यालय द्वारा किए जा रहे कार्यों की विस्तारपूर्वक समीक्षा की। साथ ही उन्होंने व्यापार मंडल से जुड़े प्रतिनिधियों से इस संबंध में बातचीत की। अभिहित अधिकारी ने बताया कि आम जनमानस को सुरक्षित खाद्य पदार्थ एवं गुणवत्ता परक औषधियों की उपलब्धता सुनिश्चित कराने हेतु विभागीय स्तर से खाद्य सुरक्षा अधिकारियों एवं औषधि निरीक्षक द्वारा प्रतिष्ठानों का नियमित निरीक्षण किया जा रहा है तथा संदिग्ध खाद्य पदार्थों एवं औषधियों के नमूनों का संग्रह करके जांच हेतु भी भेजा जा रहा है। वहीं उन्होंने बताया कि वर्ष 2019-2020 में जनपद के तिरसठ विद्यालयों में स्वास्थ्य सुरक्षित एवं पौष्टिक भोजन के संबंध में जागरूक किया गया तथा मिड डे मील से जुड़ी दो सौ अठहत्तर रसोइयों को स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से पौष्टिक भोजन तैयार करने का प्रशिक्षण भी प्रदान किया गया। वहीं जिला अधिकारी ने जनपद में मिलावटी खाद्य सामग्रियों के विक्रय पर प्रतिबंध लगाने तथा मिलावटखोरों के विरुद्ध सख्त कार्यवाही कराने के संबंध में भी अधिकारियों को निर्देशित किया तथा कहा कि आमजन के बेहतर स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्यवाही की जाए।